Points two comma minus four, six comma minus six, eight comma minus three and minus one comma minus two, क्या ये एक ही क्वाड्रेंट में लाई करते हैं? तो स्टूडेंट यहाँ पे आपको ये ट्रिक देखना होगा कि ये कहाँ लाई करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि यहाँ हम चेक कर सकते हैं टू कॉमा फोर, यहाँ सिक्स कॉमा माइनस सिक्स, यहाँ देख सकते हैं कि एक पॉजिटिव और एक निगेटिव आ रहा है। तो जब पॉजिटिव और निगेटिव होता है दैट मीन्स मतलब two comma minus four, six comma minus six, eight comma minus three, this is the criteria of fourth quadrant. तो तीन पॉइंट तो फोर्थ क्वाड्रेंट में, लेकिन आपको पता है last minus one minus two है ना, दिस इज द क्वाड्रेंट, मीन्स जब दोनों ही निगेटिव होते हैं तो ये होता है थर्ड क्वाड्रेंट। तो इसका मतलब ये कहाँ लाई करता है कि सेम क्वाड्रेंट में लाई नहीं करता है, that's why D is the correct option.